मेरे संपने थे कि मैं Air Horses बनूँगु, मेरे संपने थे कि मैं मढूर्टलबनू, अक्टर बनूँगुु लेकिन कैसे रोनुख, चार फुरद 2 लिच, स्कूल में कोई स्पोर्ट्स मैं भी नहीं लेता था, यह कह कि क् तुम्हरा हाथ नहीं पॉहुआ एक्सेट कर लिया कि मैं छोटी हूँ लेकिन लोगों ने नाम दे में शुटकी, मिनी रोड रोलर, थेको, खसी तो आती थी लेकिन दिल में बहुत दाती है कि मैं ही की, वाइ मी, और एक ताइम ऐसा पी आया कि I thought that I should commit suicide, I am a kalank to the society, five facts of life I will tell you, how do you actually become balanced, I am not saying successful because balance is the first thing which will lead you to success. तो जिन्दगी का मतलब हर एक इनसान के लिए अलग होता है और आज जो मैं आपको बताऊंगी वो कुछ जिन्दगी के साथ जुड़ीवी बाते ही बताऊंगी कि कैसे आप अपनी जिन्दगी को एक नए रूप में देख सकते हैं, सबसे पहले मैं रीटा गंगवानी मैं आपको जो स्टोरी सुनाऊंगी पहली वो मैं अपनी जिन्दगी से शुरू करूंगी और फिर पांच मंत्र, 5 facts of life I will tell you, how do you actually become balanced, I am not saying successful because balance is the first thing which will lead you to success, so I will start with my story, आप देख सकते हैं, कि मैं 4 foot 10 inch की हूँ, मैं बहुत जादा लंबी नहीं हूँ, and when I was school में जब थी मैं प अच्छी थी, till 6th or 7th, and one fine day I realized, every girl had grown taller than me, और मैं उतनी की उतनी, and I used to fight with my friends, कि भाई क्या बात है, तुम क्या खाती हो, क्या आप इतनी लंबी हो रही हो, तो वो जो भी मुझे बताते ही कोई increment tonic आता था, दस-दस बोतले एक साथ में पी जाती थी, यह सोच कर कि शायद सु लेकिन लोगों ने नाम देने शुरू कर दिये, छुटकी, मिनी रोड रोलर, ठेंगू, हसी तो आती थी, लेकिन दिल में बहुत दर्द होता था, कि मैं ही क्यों, वाई मी, और मेरे सपने बहुत बड़े थे, मैं एक छोटे से टाउन को बिलॉं करती हूं, शिमला, और मेर मेरे सपने थे, कि मैं air horses बनू, मेरे सपने थे, कि मैं model बनू, मेरे सपने थे, मैं actor बनू, लेकिन कैसे बनू, 4 foot 10 inch, school में कोई sports man भी नहीं लेता था, यह कहके कि तुमारा हाथ नहीं पहुंचेगा, actress बनने के लिए, school में जब drama होते थे, तो lead role मांगती थी, लेकिन उसमें तो बहुत अंदर से दर्द होता था, सोचती थी, जिन्दगी में कुछ नहीं कर पाऊंगी, और पेरंस को भी ऐसे लगा देखकर, कि शायद इसका जिन्दगी में कुछ नहीं होगा, आजकल तो बड़े वेन्यूस खोले हैं, तब ऐसा नहीं था, अब हुआ ये, कि जब मैं 10 11th पास करके कॉलेज में गई, अमिताब जी का जमाना था, और rejection तो मेरे अंदर पहले से थी, self esteem था ही नहीं बलकुल, अब कॉलेज में अंटर किया, अमिताब बचन जी का जमाना, जंजीर पिक्चर रिलीज हुई थी, हर लड़का, अमिताब जी की तरह ड्रेस अप होता तो naturally में कॉलेज में घुसी और पहली नजर जिस पे पड़ी, वो देखने में बिलकुल, अमिताब बचन, I fell in love with this boy, one-sided affair, so होता क्या था, कॉलेज की बाहर 7 बजे खड़ी होती थी उसको देखने के लिए, आज वो क्या पहन के आया है, काली कमीज, नीली पैंट, मैंने भी नेक्स्टे वो ही पहननी, इसी उमीन से के शायद एक बार वो मेरी तरफ देख ले, ऐसा हुआ नहीं, आता था, सीधा निकल जाता था, और मेरा दिल रोज तूटता था, तो मेरी फ्रेंज ने मुझे कहा कि क्यों ना तू उससे बोल दे जाके, या कोई तरीके से उसे बता कहा कोई आएगा, जवाब लेके, तो जवाब जो मिडल मैन था लेके आया और उसने कहा कि मैने उससे बात करी, कहता अरे वो जो गेट पर कड़ी होती है, छुटकी सी, ना अकल है, ना शकल, पहले ही आपका एस्रीम इतना लो है, कॉंपटेंस लो है, फिस रिजेक्शन फिस वो एक गाना नहीं है, सलमान जी का पहला पहला प्यार है, वही चीज थी के पहला पहला प्यार, the first step outside my comfort zone, and you face such a big rejection, it actually killed me inside, मुझे लगा मैं जिंदगी में कुछ नही कर पाऊंगी, जहां जाती थी, मेरे कद को देखकर लोग मजाक उड़ाते थे, और एक ताइम ऐसा भी आया, कि I thought that I should commit suicide, I am a kalank to the society, बड़े तरीके ढूंडे, you know, हाथ काटे, और क्या क्या नहीं किया, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, because मुझे लगता है कि शैद कोई मकसद था मेरा जिंदा रहने का, कि मैं शायद अपनी इस हाइट से लोगों को फृच्सा हाइट कर सकूँ, I should encourage them to understand things in life, and then, one of my teachers, I am very grateful to her, उन्होंने मुझे अपने घर पे बुलाया, और उन्होंने एक सौ का नोट बिलकुल करा रहा मुझे दिखा के पूचा बेटा, ये क्या है, I said, माम, सौ रुपे की कर बिलेगा, I said, माम, 100 पे 100, then, उस नोट को उन्होंने crush किया, what is it, I said, 100 रुपी नोट, change कितना, 100 रुपी, then, she made it little dirty, फिर बोले की, ये क्या है, I said, माम, 100 का नोट, change कितनी मिलेगी, 100 रुपे की, माम ने कहा, मैं यही चीज तुमको समझाने के लिए आ लेके आई हूँ, कि इ लेकिन ये 100 का था, 100 का ही रहा, इसकी value तो change नहीं हो गई, बस, यही formula जिंदगी का है, लोग आपको गिराएंगे, लोग आपको तोडएंगे, लोग आगे बढ़ने से आपको रोकेंगे, लेकिन क्या किसी के कहने या कुछ करने से आपकी value change हो सकती है, नहीं, she says, बेटा, अपनी value को पच्चानो, किसी की सोच को अपनी reality मत मान लो, and that sentence was the turning point of my life, मैंने realize किया, कि मैंने खुद से प्यार करना छोड़ दिया है, खुद को ही छोटा मोटा बोलना सोचा है, क्योंकि जब आप बोलते हैं, सुआ आप भी करते होंगे, मैं जानती हूं, सभी करते हैं, श सुनता है, सबसे पहले तो आप ही सुनते हैं, और जब आप सुनते हैं, तो imagine how bad your soul would be feeling, what you need is to pat your own self, कि wow, you are the best person going, and the same thing happened with me, कि मैंने अपनी नजरों में खुद को गिरा कि छोटा बना रखा था, I just need to accept as I am, I just need to remember, कि मैं यहां पर किसी परपस से हूं, and that was a changing point of my life, when I decided, मैं ऐ ऐसा कुछ करूं, जो किसी ने कभी किया ही नहो, and what I did, I applied for Indian Army, and I got into the MNS Corps of Indian Army, and came out to be the first lady officer from Himachal Pradesh, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. यह कहानी सुनाने का सिर्फ एक ही परपस था आपके सामने, कि रंग, रूप, काटी से कोई फरक नहीं पड़ता, what is inside you will take you, आप डीजल की गाड़ी में पेट्रोल डालेंगे तो नहीं चलेगी, पेट्रोल की गाड़ी में डीजल डालेंगे तो नहीं चलेगी, life is like that, आप negativity भरके रखेंगे, यह सब चीज़ें भरके रखेंगे, जिंदगी में कोई आगे नहीं ले जा सकता, what you need to understand is, five rules which I am going to tell you today, five rules of this living world, सबसे पहला, accept yourself, आप जो भी हैं, जैसे भी हैं, एक परपस से भगवान ने आपको बना के बेजाए, so instead of looking at that entire negative thing as something which is not good for you, turn your negatives into positive activities, अब देखें, मैंने अपनी negativity को positive में कैसे convert किया through my profession, और अब उस profession को जो मेरा एक passion था उसको आगे लेके जा रही हूं, लोगों को सिखा रही हूं, and lot of people get inspired, और कोई आज मुझे गल्टी से भी कह दे, कि आप छोटी हैं, तो मेरा यही जवाब होता है, मैं छोटी नहीं as much under the ground as I am above it, so I am much much taller than all of you, तो बात मैं आपसे कर रही थी, five rules, पहला rule मैंने आपसे कहा है, accept yourself, खुद से जब प्यार करना सीखेंगे, खुद को हद करना सीखेंगे, तो आपको वापसी भी उतना ही मिलेगा, तो पहली चीज़ इस, to accept yourself, second most important, जो लेसन में आपको देना चाह किसी की भी नहीं है, तो अगर पांच उंगलियां किसी की बराबर नहीं है, और ये पांच की पांच अपना importance रखती है, बिलकुल उसी तरीके से, दुनिया में हर एक इंसान अलग है, आप अपने tongue impression को देख लो, आप अपने thumb impression को देख लो, हर इंसान different है, you are a designer piece God has created, so why not create your your own designer life, that is most important, तो अपनी इस सोच को कि ये बेटर कर रहा है, वो बेटर कर रहा है, वो बेटर कर रहा है, वो लंबा है, वो छोटा है, भूल जाओ, what you remember is that I am unique, I am a designer piece and this is what my life is and उसी के आसपास अपनी life को रोल करो, third important thing, आजकल instant जमाना है, instant coffee, instant मैगी, ये वो, सब चीज इस इ are looking for instant success, frankly दोस्तो, success instant अगर मिल भी जाती है न, तो वो टिकती नहीं है, what you must remember is, when you find success, you need to go baby steps, छोटे छोटे कदब लीजिये, एक दम से कुछ नहीं होता, बच्चा भी पहले पैदा होता है, फिर वो दीरे दीरे रेंगता है, फिर चलना सीखता है, फिर स्कूल जाता है, फि वक्त पे होती है, the fourth is carve your own destiny, और इस से मुझे एक और कहानी बहुत खुबसूरत याद आई, अपनी जिंदगी से, फिर से आप notice कीजे, अब तो मैं प्राइट के साथ कहती हूँ, I am just 4 feet 10 inches, लेकिन जब मेरी शादी होने वाली थी न, तो मेरे फामिली में से किसी ने गल्ती स बोल दिया कि लड़की देखने में अच्छी नहीं है, छोटी है, अजीव और गरीब है, and that again became a challenge in my life, I needed to prove myself, I saw a lot of posters, Himachal में, Himachal Queen contest हो रहा था, और मुझे लगा कि इसमें तो सभी लड़कीया जाएंगी, मेरा तो कुछ होगा नहीं, but still I took the risk, I went for that competition, लेकिन competition में जाने से पहले, I went to a coach, जिसने मुझे पहले इतनी छोटी बाते मुझे पता थी, मैं छोटी हूं, मोटी हूं, इसने पचास और एड करा दी list में, आपके दान तेड़े हैं, आपकी एक एंख छोटी है, आपके एक एंख बड़ी है, आपके बाल अच्छे नहीं है, आपका ये अच् हुज लिस्ट जिस पर मुझे काम करना था, और इतनी हुज लिस्ट पर काम करूँगी, तो contest ही खतम हो जाएगा, and then I decided कि छोड़ो, मैं खुदी देखती हूं, क्या करना है, अगर मेरे में कुछ होगा, तो जरूर मुझे मिलेगा, and then I worked very hard on myself, went for Himachal Queen Contest, and can you believe what, I got the crown of Himachal Queen in 1984, thank you, a big inspiration to all those, जो यह सोचते हैं कि आपको एक contest में जाने के लिए खुबसूरत होना जरूरी है, नहीं, intelligence जरूरी है, presence of mind जरूरी है, और एक desire, वो आग जरूरी है कि मुझे कुछ कर दिखाना है, feel good factor को छोड़के, आप looking good factor की तरफ जाएंगे, तो जिंदगी में कभी आग good बनाया है, very good, but don't take that the ultimate, मेरा जो जिंदगी का मकसद है, वो अच्छा दिखना, नहीं, अच्छा इंसान बनना भी बहुत जरूरी है, जो पांचवी point में आपको बता रही हो भी, that is, be a good human being, be a good human being, don't judge people, look around and be a good human being, छोटी सी कहानी फिर से बताना चाहूंगी, कि एक घर मे एक नए पड़ोसी आये और साथ वाले पड़ोसी रोज सुब आपने कपड़े दो के लाइन पे सुखाते थे, अब यहां से जो नया जो फैमिली था, वो रोज खिड़की से देखता था कि कपड़े सूख रहे हैं पड़ोसी के, तो हमेशा आपस में बात करते थे, कितने पीले-पीले कपड़े दिखाई देते हैं, इसको दोना नहीं आता, इनको शायद इनको नील के बारे में नहीं पता, इनको शायद सर्फ के बारे में नहीं पता, यहां जो भी चीज़े हम दोने के लिए यूज करते हैं, वो नहीं पता, इनको सिखाना पड़ेगा कि कपड दोने सीख लिये, दोस्तों उसके husband ने क्या कहा, उसके husband ने कहा, नहीं नहीं ऐसे बात नहीं है, आज सुबह सुबह ही मैंने खिर्की के शीशे साफ किये हैं, यही problem है, कि हम लोग judgmental बन जाते हैं, धूल हमारे अंदर है, और हम उस धूल के थूरू दुनिया को देख रहे हैं सपनों को कभी मरने मत दीजिये, मैंने आपसे कहा था, मैं air hourstice बनना चाहती हूँ, मैं models बनना चाहती हूँ, मैं actress बनना चाहती हूँ, ठीक है, यह और भगवानने directly नहीं दिया, indirectly दिया, कई बार आपको शीधा रस्ता नहीं मिलता, indirect रस्ता मिलता है, भगवानने जो बंद करके मत रखिए, सपनों को जीना सीखिए, बाहर निकलना सीखिए, very very important कि जब तक आप action नहीं लेंगे, जिन्दगी आपकी है, आप अकेले दुनिया में आये थे, और अकेले ही हमें जाना है, तो अकेले survive करना सीखिए, you have to take charge of your own life, खुद खड़ा हो ये, खुद सोचिए कि मुझे जिन्दगी में क्या करना है, आपकी जिन्दगी कोई और नहीं जीतेगा, और चलते चलते मैं आपको एक छोटा से शेर बताना चाहूंगी, कि अभी आप जिन्दा हैं, मरे नहीं हैं, अभी हम सर्गवासी नहीं हुए, we still have time, वक्त वक्त की बात है कि वक्त नहीं बदलता, वरना वक्त की बदलने में वक्त ही कितना लगता है, वक्त बार बार मिलता है जिन्दगी बदलने के लिए, याद रखेगा, वक्त बार बार मिलता है जिन्दगी बदलने के लिए, लेकिन ये जिन्दगी बार बार नहीं मिलत वक्त पदलने के लिए, so इस वक्त को पहचानिये, और I hope each and everyone actually finds their dreams the way I found myself. Tell us what you think about this video and don't forget to like, share and subscribe.